रूस और नॉर्थ कोरिया की बड़ती नस्दीकी ने यूकरेन की टेंशन बढ़ा दी है यूकरेन की राश्चुपती वोलोडिमिर जलिंस्की ने नॉर्थ कोरिया पर बड़ा आरोप लगाया है जलिंस्की ने कहा है कि नॉर्थ कोरिया ने रूस की मदद के लिए यूकरेन के खिलाफ यूद्ध में ना केवल हथियार बलकी सैनिक भी भीजे है इस बीच इस मामले से परिचित एक पश्चमी राजनाइक ने 15 अक्टूबर को कीव इंडिपेंडन को बताया कि उत्तर कोरिया ने यूकरेन के खिलाफ अपने युद्ध प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए 10,000 सैनिकों को रूस भीजा है वहीं जैलन्सकी का भी कहना है कि हम देख रही हैं कि रूस और नोर्थ कोरिया जैसे देशों के बीच संभन और गहरे होते जा रही है जैलन्सकी ने आरूप लगाते हुए कहा है कि अब ये सिर्फ हतियार भीजने तक सीमित नहीं है बलकि नॉर्थ कोरिया अपने यहां से लोगों को भी कबजाधारी मिलिटरी फोर्स में भीज रहा है। दरसल पिछले हफते साउथ कोरिया की रक्षा मंतरी किम यॉंग ह्यून ने कहा था किस बात की काफी उच्च संभाबना है कि नॉर्थ कोरिया यूकरेन के खिलाफ रूस की मदद के लिए युद्ध भूमी में लड़ने के लिए अपने सानिक भीज रहा है। साउथ कोरिया के ओर से किये गए इस दावे को दोराते हुए ज्वैलन्सकी ने कहा कि यूकरेन और उसके सहयोगियों को रूस के इस गहरे गडबंदन के खिलाफ मजबूत जवाब देने की ज़रूरत है। में रूस के लिए लड़ने की खबरों से संक्त राज्य अमेरी का आज शुनते थैं। हत्यारों से उसके सैने ठिकानों को निशाना बनाने की मांग कर रही हैं। लेकिन उनके सहयोगियों के ओर से इस मांग को अभी तक माना नहीं गया है। हलंकि जैलन्सके का कहना है कि वह अपनी इस मांग को दोहराते रहेंगे। बहराल फरवरी 2022 से जारी रूस यूकरेन युद्ध में अमेरिका, जर्मनी, ब्रिटेन समेत काई देश यूकरेन का साथ दे रही हैं। यही वज़ा है कि युद्ध के 960 दिन बीच जाने के बावजूद यूकरेन रूस का मुकाबला कर पा रहा है। यही वज़ा है। यही वज़ा है।